देखिए, ज़िंदगी में आप कितनी बार हारे हैं ये कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि आप जीतने के लिए पैदा हुए हैं। इस चीज़ को हमेशा याद रखिए। देखिए, आज है चार अगस्त, तो चलिए चार अगस्त के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम डिस्कस कर लेते हैं इस वीडियो में। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में वेट लिफ्टर विकास ठाकुर ने कौन सा पदक जीता? तो देखिए, विकास ठाकुर ने सिल्वर मेडल जीता है वेट लिफ्टिंग में। देखिए, विकास ठाकुर ने कुल 346 किलोग्राम का भार उठाया था और इस 346 के किलोग्राम के भार में 155 किलोग्राम इन्होंने स्नैच राउंड में और क्लीन एंड जर्क में एक सौ इक्यानवे किलोग्राम का भार उठाया। इस तरीके से उनका टोटल 346 किलोग्राम कंप्लीट हुआ। तो टोटल 346 किलोग्राम का भार उठाकर इन्होंने सिल्वर मेडल दिलाया भारत को वेट लिफ्टिंग में। और देखिए, ये छियानवे किलोग्राम भार वर्ग में जो है खेले थे। और एक खास बात और है, जो इनका ये सिल्वर मेडल था ये बारहवां पदक था राष्ट्रमंडल खेलों में भारत का, लेकिन वेट लिफ्टिंग में ये आठवां पदक था क्रम से। अगला है कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में तूलिका मान ने जूडो में कौन सा पदक दिलाया? तो देखिए, भारत की जो तूलिका मान है इन्होंने जूडो में रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल भारत को दिलाया। देखिए, जो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 है इसमें भारत को जो है जूडो का ये तीसरा पदक मिला था जो तूलिका मान ने जीता। देखिए, तूलिका को फाइनल में स्कॉटलैंड की सारा एडलिंगटन के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था और इस तरह तूलिका स्वर्ण पदक जीतने से चूक गईं और रजत पदक से ही इनको संतोष करना पड़ा। देखिए, कॉमनवेल्थ गेम्स में जो है जो आपकी तूलिका मान है ये इनका पहला पदक है, ठीक है, व्यक्तिगत रूप से। और तीसरा प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेलों में वेटलिफ्टिंग में भारत के लवप्रीत सिंह ने 109 किलोग्राम भार वर्ग में कौन सा पदक जीता? तो देखिए, 109 किलोग्राम भार वर्ग में लवप्रीत सिंह ने कांस्य पदक यानी कि ब्रॉन्ज मेडल दिलाया भारत को। और ये ब्रॉन्ज मेडल भारत को मिला लवप्रीत सिंह के कुल 355 किलोग्राम भार उठाने के बाद। देखिए, लवप्रीत सिंह ने जो है स्नैच राउंड में एक और क्लीन एंड जर्क में एक सौ बानवे किलो का भार उठाया। तो टोटल इन्होंने कितना उठाया? 355 किलो का भार उठाया और कांस्य पदक यानी कि ब्रॉन्ज मेडल जीता। और देखिए, इसी 109 किलोग्राम भार वर्ग में जो कैमरून के जूनियर पेरी स्लेक्स हैं इन्होंने 361 किलो का भार उठाकर इस प्रतियोगिता का स्वर्ण पदक जीता। और इस प्रतियोगिता का जो रजत पदक है ये जो है समोआ के जैक हितीला ओपेलोग ने जीता तीन सौ अंठावन किलो का भार उठाकर। और चौथा प्रश्न है कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में वेटलिफ्टिंग में बिंदिया रानी देवी ने कौन सा पदक जीता? तो देखिए, जो बिंदिया रानी देवी है इन्होंने वेटलिफ्टिंग में रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता। देखिए, जो भारतीय वेटलिफ्टर बिंदिया रानी देवी हैं इन्होंने 55 किलोग्राम भार वर्ग में 202 किलो का वजन उठाकर, देखिए 202 किलो वजन में 46 किलोग्राम का वजन इन्होंने स्नैच राउंड में और क्लीन एंड जर्क में 116 किलो का वजन उठाया। तो इस प्रकार से इन्होंने सिल्वर मेडल दिलाया भारत को कुल 202 किलो का वजन उठाकर। और देखिए, जो आपका ये कैटेगरी था 55 किलोग्राम भार वर्ग का, इस प्रतियोगिता में नाइजीरिया की अदीजत ओला रिनोय ने जो है तीन सौ सॉरी दो सौ तीन किलो का वजन उठाकर गोल्ड मेडल जीता। और पांचवा प्रश्न है कि राष्ट्रमंडल खेलों की एथलेटिक्स स्पर्धा में पुरुषों की ऊंची कूद स्पर्धा में भारत के तेजस्वीन शंकर ने कौन सा पदक जीता? तो देखिए आपके तेजस्वीन शंकर हैं, इन्होंने कांस्य पदक जीता है पुरुषों की ऊंची कूद स्पर्धा में। देखिए जो आपके तेजस्वीन शंकर हैं, इन्होंने दो दशमलव दो दो मीटर की ऊंची कूद लगाकर ये पदक जीता है। और देखिए जो आपका ये प्रतियोगिता था इस कैटेगरी में स्वर्ण पदक जीता न्यूजीलैंड के हामिश केर ने और रजत पदक जीता था ऑस्ट्रेलिया के ब्रेंडन स्टार्क ने। तो यहाँ पे जो भारत के मेडल विनर हैं जिनका नाम क्या है, तेजस्विन शंकर, याद रखिएगा इन्होंने दो दशमलव दो दो मीटर की कूद लगाकर पुरुषों की ऊंची कूद स्पर्धा में भारत को पहला पदक दिलाया और ये पदक है कांस्य पदक। अगला कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारतीय वेटलिफ्टर गुरदीप सिंह ने कौन सा मेडल जीता? तो देखिए गुरदीप सिंह जो है इन्होंने कांस्य पदक दिलाया भारत को और 109 किलोग्राम भार वर्ग में खेलते हुए भारतीय वेटलिफ्टर गुरदीप सिंह ने स्नैच और क्लीन एंड जर्क राउंड में मिलाकर कुल जो है 390 किलो का भार उठाया और भारत को जो है कांस्य पदक दिलाया। अगला कि हाल ही में किसने आईटीबीपी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार संभाला? तो देखिए आईटीबीपी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार सुजाय लाल थाउसेन को दिया गया है। तो याद रखिएगा जो आपके सुजाय लाल थाउसेन हैं ये आईटीबीपी के महानिदेशक इनको अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। और वर्तमान में देखिए जो आपके सुजाय लाल थाउसेन हैं ये सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के महानिदेशक हैं, लेकिन इनको अतिरिक्त प्रभार मिल गया है आईडीपी आईटीबीपी के महानिदेशक का भी। देखिए अब मंथली Current Affairs का पार्ट टू कल मैंने अपलोड कर दिया था, पार्ट टू आप देख लीजिएगा, पार्ट वन भी देख लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर बता दीजिए कि आपने वीडियो देख लिया है। आठवां प्रश्न है कि हाल ही में कौन देश में 5G के स्पेक्ट्रम की नीलामी में सबसे बड़ी बोलीदाता के रूप में उभरी? तो देखिए ये कंपनी आपकी रिलायंस जियो है। देखिए भारत सरकार के द्वारा आयोजित 5G स्पेक्ट्रम नीलामी में जियो ने कुल अट्ठासी हज़ार अठहत्तर करोड़ रुपए की बोली के साथ उम्दा माने जाने वाले कुल 700 मेगाहर्ट्ज बैंड समेत विभिन्न 800 मेगाहर्ट्ज, 1800 मेगाहर्ट्ज, 3300 मेगाहर्ट्ज और 26 गीगाहर्ट्ज में स्पेक्ट्रम खरीदा है। और देखिए इसके साथ में अडानी ने भी जो है 26 मेगाहर्ट्ज बैंड में स्पेक्ट्रम खरीदा है और ये सार्वजनिक नेटवर्क नहीं है। देखिए दूरसंचार के क्षेत्र में दिग्गज जो आपकी सुनील मित्तल की भारती एयरटेल कंपनी है, इसने जो है तैंतालीस हज़ार चौरासी करोड़ रुपए में कुल उन्नीस हज़ार आठ सौ सड़सठ मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम खरीदा है। वहीं जो आपकी वोडाफोन आइडिया यानी कि वी आई कंपनी है, इसने अठारह हज़ार सात सौ चौरासी करोड़ रुपए का स्पेक्ट्रम खरीदा है। और देखिए दूरसंचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि 5G सेवाएं अक्टूबर तक शुरू हो सकती हैं, यानी कि टारगेट था अगले साल मार्च का, लेकिन मुझे लगता है कि जियो कंपटीशन में इसी साल अक्टूबर तक जो है जो 5G सेवा है इसको शुरू कर देगी।
नवा प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा के डिजाइनर कौन है? तो देखिए तिरंगा के डिजाइनर हैं, यहाँ पे गलत हो गया है, पिंगली वेंकैया। देखिए पिंगली वेंकैया ने जो है तिरंगे का डिज़ाइन किया था। ये प्रश्न एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो तिरंगे के डिज़ाइनर कौन थे? पिंगली वेंकैया जी थे। और अभी हाल ही में इनकी जयंती थी और इनकी जयंती पर इनके याद में एक विशेष स्मारक टिकट भारत सरकार ने अभी हाल ही में जारी किया है। और देखिए इस कार्यक्रम में पिंगली वेंकैया का परिवार भी उपस्थित था और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने उनको सम्मानित भी किया इनकी जयंती के अवसर पर। तो यहाँ पर रटना ये है कि पिंगली वेंकैया जो हैं इनकी जयंती पर अभी हाल ही में एक स्मारक डाक टिकट जारी किया है भारत सरकार ने। अगला कि जुलाई 2022 में जीएसटी कलेक्शन कितना था? तो देखिए जुलाई 2022 में भारत का जीएसटी कलेक्शन कुल एक लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ पंचानवे करोड़ रुपए था। देखिए जुलाई 2022 के महीने में ग्रास जीएसटी रेवेन्यू कुल एक लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ पंचानवे करोड़ रुपए किया गया, जो कि गुड्स और सर्विसेज टैक्स यानी कि जीएसटी की शुरुआत के बाद से अब तक का दूसरा सबसे बड़ा संग्रह है। देखिए जुलाई के रेवेन्यू का जो आंकड़ा है ये पिछले साल के इसी महीने के कुल एक लाख सोलह हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ रुपए के रेवेन्यू से अट्ठाईस फीसदी अधिक है। और यहाँ पे मैंने पूरा डाटा आपको दे दिया है जनवरी से लगाए जुलाई तक का, किस महीने में जीएसटी रेवेन्यू कितना था भारत का, तो इसको आप आराम से नोट कर लीजिएगा। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट पे। देखिए आज का पहला प्रश्न आपके लिए कि वर्ल्ड लंग्स कैंसर डे यानी कि जो आपका देखिए फेफड़ा, लंग्स मतलब क्या होता है फेफड़ा, तो विश्व फेफड़ा कैंसर डे जो है ये कब मनाया गया, बताइए आंसर। दूसरा है कि मुस्लिम वुमेन्स राइट्स डे जो है ये कब मनाया जाता है भारत में, बताइए। और तीसरा कि भारतीय लॉन बॉल टीम ने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कौन सा पदक जीता, बताइए। चौथा कि भारतीय बैडमिंटन टीम ने मिक्स्ड टीम इवेंट के फाइनल में किस देश से तीन एक से हार कर सिल्वर मेडल जीता, बताइए। इन सभी प्रश्नों का जवाब कल के वीडियो में मिल जाएगा। कल का वीडियो देख के उसको रिवाइज जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि कॉमनवेल्थ के सारे प्रश्न आपको कल के वीडियो में मिलेंगे। पांचवा प्रश्न आपके लिए कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारतीय पुरुष टेबल टेनिस टीम ने किस देश को हराकर गोल्ड मेडल जीता है, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन आपके के क्षेत्रों की। देखिए का पहला प्रश्न है कि विश्व स्तनपान सप्ताह 2022 कब से कब तक मनाया गया? तो देखिए ये एक से सात अगस्त तक मनाया गया और हर साल ये अगस्त महीने के पहले सप्ताह में मनाया जाता है। अगला प्रश्न था कि कॉमनवेल्थ गेम 2022 में भारतीय भारोत्तोलक जेरमी लाल रिनुंगा ने पुरुषों की सड़सठ किलोग्राम भार वर्ग स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? तो देखिए इन्होंने स्वर्ण पदक दिलाया था भारत को। और अगला है कि हरजिंदर कौर ने कितने किलोग्राम भार वर्ग में कुल 212 किलोग्राम का वजन उठाकर कांस्य पदक जीता? तो देखिए इन्होंने इकहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में जो है कांस्य पदक दिलाया था भारत को।
और देखिए अगला प्रश्न था कि भारतीय जूडो खिलाड़ी एस एल सुशीला देवी ने कॉमनवेल्थ गेम्स के महिलाओं के 48 किलोग्राम के फाइनल में कौन सा पदक जीता? तो देखिए एल सुशीला देवी ने रजत पदक यानी कि सिल्वर मेडल जीता था 48 किलोग्राम भार वर्ग के फाइनल में। और अगला है कि हाल ही में कारगिल के द्रास सेक्टर की पॉइंट इक्यावन चालीस पहाड़ी को कौन सा नाम दिया गया है? तो देखिए इस पॉइंट इक्यावन चालीस पहाड़ी को जो है गन हिल नाम दिया गया है। क्यों दिया गया है ये परसों के वीडियो में मैंने बताया था, तो उसको देख के रिवाइज कर डालिएगा। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद।